डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिध नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है। और अपने इसी अनभव और एक्सपटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अफ दी आर्ट डाइग्नोस्टिक सेंटर। पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए। हमने एक हाइटेक आदियो विज्वल एमराइ सिस्टम लगाया है। भारत और पाकिस्तान के बीच कटर मुकाबले से दुनिया भर के लोग वाकिफ हैं। 23 ओक्टूबर को कटर पंथियों के बीच मैच की गूँच इतनी तेज थी कि ऑस्टेलिया के खिलारी भी ब्लू आर्मी से सचेत हो गए। बाबर आजम एंड कमपनी के खिलाफ रोमान चक मैच में टीम इंडिया ने चार विकिट से बहतरीन जीत दर्च की है। वहीं विराट कोहली के बल्ले की आग ने एक बार फिर विरोधी टीमों के जहन में खौफ पैदा कर दिया है। कहली की बहतरीन मल्लेवाजी को देखने के बाद आस्टेलिया के हरफन मौला के लाड़ी मिचेल मौश खुद को तारीफ करने से रोक नहीं बाए। इस मैच में मैदान पर विराट जब तक थे फैंस ने जीत की आस को बनाए रखा। रन मशीन ने पाकिस्तान के गेंदबाजों को संगर्श करने पर मजबूर कर दिया और 53 गेंदों में 6 चौके और 4 चके लगाकर 82 रनों की मैच मिनिंग पारी के लिए। मिचेल मौश ने इस पारी के बाद विराट गोली को लेकर तारीफों के पुल बान दी है। शुरिलंका के खिलाफ मैच से पहले मिचेल मौश ने प्रेस कॉनफरेंस में कहा भारत और पाकिस्तान के बीच मैच हमेशा देखने के लिए एक विश्विसनी गेम है। मौश लगता है हमें विश्वि कप को यहीं रोक देना चाहिए। हम तीन हफतों के लिए अगभुत हैं। इस मैच को देखने के बाद में कलपना नहीं कर सकता कि उस भीड के बीच खेलने पर कैसा महसूस होता है। मिचेल मौश ने कोली की पारी को लेकर कहा। लेकिन हाँ विराड के करियर पर ध्यान दे तो वह इस प्रदर्शन के लिए पिछले बारा महीने से शान्त थे। उन्होंने वर्ल्ड कप के एहम मैच में अपनी छाप छोड़ी और ये देखने के लिए एक आवश्वेस्न ये पारी थी। उम्मीद है वे टूर्मेंट में आगे भी ऐसे ही प्रदर्शन करेंगे। अभी के लिए इतना ही हमारी वीडियो उसको जादा से जादा लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।